प्रणाम बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, हम अपनी भाषा को, अपने भावों को बोलने में, व्यक्त करने में कई सारे शब्दों का प्रयोग करते हैं। क्या आप जानते हैं ये शब्द कैसे बनते हैं? आप कहेंगे वर्णों को जोड़कर। वर्णों को जोड़कर शब्द तो बनते हैं, लेकिन कई बार शब्द के साथ एक अन्य वर्ण या एक अन्य शब्द जोड़कर एक पूरी तरह नए शब्द का निर्माण हो सकता है। आज के पाठ में हम बात करेंगे शब्द रचना की। हम जानेंगे किस प्रकार नए शब्द बनते हैं, किस प्रकार उपसर्ग, प्रत्यय, संधि और समास के द्वारा शब्दों की रचना होती है। सबसे पहले बात करते हैं उपसर्ग की। उपसर्ग अर्थात वह अंश जो किसी शब्द से पहले जुड़कर उसके अर्थ को बदल देता है। तो उपसर्ग कहाँ लगे? शब्द से पहले। आइए कुछ उदाहरण देखते हैं। प, प्रताप, प्रभाव, प्रकोप, प्रदान। अप, अपमान, अपयश,
अपकार।
अपव्यय। अनु, अनुकूल, अनुमान, अनुसरण, अनुदान। वि, वियोग, विदेश, विनाश, विवाद। अव, अवगुण, अवतार, अवरोध, अवमानना। सह, सहयोग, सहपाठी, सहकर्मी, सहयात्री। उप, उपकार, उपवन, उपभेद, उपनाम। परा, पराजय, पराधीन, परावलंब। अति, अत्यंत, अत्याचार, अत्यधिक। प्रति, प्रतिदिन, प्रतिपल, प्रतिकूल, प्रतिपक्षी। यह थे उपसर्ग। उपसर्ग लगे शब्द से पहले। अब कई बार जो शब्दांश हैं वह शब्द के अंत में लगते हैं, वह क्या बन जाते हैं? प्रत्यय। आइए उदाहरण देखते हैं। प्रत्यय, प्रत्यय से बने नवीन शब्द। आ, जोड़ा, अगड़ा, तगड़ा। आई, भलाई, पढ़ाई, लिखाई। ता, सुंदरता, नवीनता, सरलता। क, नायक, गायक, लायक। ना, पढ़ना, लिखना, खेलना।
आहट, घबराहट, मुस्कुराहट, आवट, सजावट, लिखावट, बनावट, वाला, हिम्मत वाला, दूध वाला, सब्जी वाला। संधि भी एक ऐसा तरीका है जिससे हम शब्द रचना कर सकते हैं। दो वर्णों के मेल से होने वाले परिवर्तन को संधि कहते हैं। और संधि कितने प्रकार की होती है, आइए उदाहरण के साथ समझें। स्वर संधि, संधि विच्छेद, संधि शब्द, विद्या जमा आलय, विद्यालय, रमा जमा ईश, रमेश, सूर्य जमा उदय, सूर्योदय, इति जमा आदि, इत्यादि, सदा जमा एव, सदैव, व्यंजन संधि, सत जमा जन, सज्जन, जगत जमा ईश, जगदीश, उत जमा घाटन, उद्घाटन, संग जमा योग, संयोग, विसर्ग संधि, दुह जमा कर्म, दुष्कर्म, निह जमा आशा, निराशा, नमः जमाकार, नमस्कार, निह जमा रस, नीरस, दुह जमा उपयोग, दुरुपयोग। अंत में आइए समझते हैं समास द्वारा शब्द रचना। समास अर्थात दो या दो से अधिक शब्दों को मिलाकर बने नए संक्षिप्त शब्दों को समास कहते हैं। आइए इनके उदाहरण देखते हैं। समास विग्रह, सामासिक शब्द, शक्ति के अनुसार यथा शक्ति, राजा का पुत्र राजपुत्र, नीला है कंठ जिसका नीलकंठ, नवरत्नों का समूह नवरत्न, दस है आनन जिसके दशानन, लंबा है उदर जिसका लंबोदर, हवन के लिए सामग्री हवन सामग्री। तो बच्चों, इस पाठ में आपने सीखा किस प्रकार हम उपसर्ग, प्रत्यय, समास, इन सब चीजों से हम नए शब्द बना सकते हैं, संधि से भी नए शब्द बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आपको कितना समझ में आया। आइए अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।